Guys Realme GT Neo 2 आ रहा है एंड Realme GT Gaming भी आ रहा है और भी बहुत सारी तगड़ी तगड़ी एंड एक्साइटिंग सी tech news है आज के इस tts के एपिसोड में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is episode number 192 of TTS Tech News. So let's begin. Guys TTS का मतलब ट्यूसडे, थर्सडे एंड सैटरडे। मैं बहुत ही छोटे मैनर में आप लोगों को tech news लाकर देता हूं, तो अगर आपको पसंद आती है तो भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लो फटाफट। ये चैनल पे 5000 सब्सक्राइबर पहुंचाओ यार। With that said, let's start our tech news with the other category. तो अदर कैटेगरी में सबसे पहली न्यूज तो थोड़ी सी वियर्ड है। आई I mean mean, जो एप्पल टीवी प्लस का एक एक्सक्लूसिव टीवी सीरीज है उसके अंदर अभी लेटेस्ट में एक आईफोन था, उसमें नॉच वगैरह नहीं था, उसमें यूज कर रहे थे वो लोग। बहुत सारे लोगों ने बोल दिया कि भाई ये अपकमिंग आईफोन है जो लीक हो गया है या फिर एप्पल टीज कर रहा है, but I am not sure ऐसा कुछ हो सकता है, क्योंकि भाई कोई भी फिल्म वगैरह में, मूवी वगैरह में थोड़ा सा फ्यूचरिस्टिक दिखाते हैं, जिसके अंदर बाय the way सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये थी कि उसके अंदर नॉच नहीं दिख रहा था और बहुत सारे लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि iPhone 13 हो सकता है, but I am not sure, कुछ भी हो सकता है भाई, आने दो। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो Shopee करके जो है भाई, Shopee करके एक एप्लीकेशन है, बहुत ज्यादा फेमस है, स्पेशली एशिया के बहुत सारी जगह पे, इंडिया में अभी तक नहीं अवेलेबल है, बट फिलहाल ऐसा सुनने में आ रहा है कि Shopee इंडिया में भी आएगा। और भाई इंडिया में आएगा, let's see क्या कर पाता है भाई, क्योंकि बहुत बड़े बड़े जायंट्स प्लेयर है इंडिया में। गाइस एक न्यूज चाइना की तरफ से आ रही है भाई, वहां के जो किड्स हैं उनको गेम्स खेलने के टाइम के ऊपर लिमिट लगा दी गई है कि अगर आप वहां पे छोटे बच्चे हो और आपको गेम्स खेलना है तो आपको कुछ इतना पर्टिकुलर टाइम रहेगा, लाइक लगभग 3 घंटे का टाइम है पूरे हफ्ते में, <laughs> बताओ उसमें आप सिर्फ गेम खेल सकते हो। तो ऐसा शायद टाइम इंडिया में भी आ सकता है, let's see. बाकी ये थी अदर कैटेगरी की न्यूज। अब हम लोग Smartphones की तरफ बढ़े, भाई यहाँ पर बहुत तगड़ी तगड़ी न्यूज है। सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करते हैं सैमसंग से। Samsung Galaxy M52 5G, भाई ये फोन बहुत ही ज्यादा तगड़ा होने वाला है, क्योंकि इसके अंदर ऐसा सुनने में आ रहा है कि इसके अंदर हमको स्नैपड्रैगन 778G processor देखने को मिलेगा। एंड फिलहाल वो प्रोसेसर मैं इस Realme GT में यूज कर रहा हूँ जो मास्टर एडिशन वाला है, एंड भाई बहुत ज्यादा तगड़ा प्रोसेसर है वो, और इसके अंदर 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट भी मिल सकती है ये फोन में। प्लस इसकी प्राइसिंग 25,000 के आसपास होने वाली है। That means ये Realme GT से भी कम अगर ये प्राइस में लॉन्च करता है सैमसंग तो किलर हो जाएगा भाई। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो Pixel 6 के बारे में सुनने में आ रहा है कि भाई Pixel 6 कुछ टाइम में ही लॉन्च होने वाला है। ऐसा सुनने में आ रहा है कि 13 सितंबर को शायद से लॉन्च हो सकता है, क्योंकि 14 सितंबर को आईफोन का लॉन्च हो गया। और आईफोन की बात करूं तो आईफोन में एक तगड़ा फीचर ऐसा सुनने में आ रहा है कि भाई जो नेक्स्ट आईफोन होगा, जो 13 होगा, उसके अंदर हमको लोअर अर्थ ऑर्बिट वाले जो सैटेलाइट्स है उनसे डायरेक्टली फोन कनेक्ट होगा। आपने मूवीज वगैरह में देखा होगा ना कि भाई उन लोग जो बड़े बड़े लोग रहते हैं, पॉलिटिशियंस या फिर बड़े बड़े क्रिमिनल्स, इन लोग क्या सैटेलाइट फोन यूज करते हैं जो डायरेक्टली सैटेलाइट से कनेक्ट करके कम्युनिकेट करता है। वैसे टाइप की टेक्नोलॉजी फोन के अंदर आ रही है, नॉर्मल फोन के अंदर। That means आपको जो सिम कार्ड वगैरह है उसको यूज करने की जरूरत नहीं है, 4G हो या ना हो, आप डायरेक्टली कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन भाई जो सैटेलाइट फोन्स होते हैं इनको डायरेक्ट रेंज में आना पड़ता है। अगर आप छत के अंदर हो, घर के अंदर, तो शायद से ये काम नहीं करता है। I am not sure कि किस हिसाब से ये लोग कर रहे हैं या फिर ये रियल भी है या नहीं है, बट मिंची को ने बोला है भाई, पता नहीं हो भी सकता है, क्योंकि ये बंदा बहुत सारी चीजें सच बोलता है एंड इसकी बहुत सारी लीक्स होते हैं वो काफी ज्यादा हद तक ट्रू रहते हैं। बट let's see guys, आने दो फिर देखते हैं। बाकी OnePlus 9R T जो है ये BIS पे लिस्ट हो गया है, तो <laughs> बहुत जल्द ये फ़ोन भी इंडिया में लॉन्च हो सकता है। एंड उसके बाद अगर बात करूँ तो रियलमी भाई बहुत सारे फोन्स के प्राइसेस बढ़ा रहा है भाई। रियलमी 8 का प्राइस भी इन लोगों ने हज़ार रुपए से बढ़ा दिया। आई मीन रेडमी ने बढ़ाया, रियलमी ने बढ़ाया। अब हो सकता है कि जैसे TSMC ने पैसे बढ़ा दिया चिप्स का, तो हो सकता है इसकी वजह से पैसे बढ़ रहे हो, but I am not sure भाई। ये कंपनी वाले अपना फायदा भी देखने के लिए बढ़ा सकते हैं, बट पता नहीं भाई, जब तक प्रॉपर क्लैरिटी सामने से नहीं आती कंपनी की तरफ से तब तक हम क्या ही बोल सकते हैं। बाकी उसके बाद अगर बात करूँ तो वीवो जो है उसकी X70 series लॉन्च होने वाली है 9 सितंबर को चाइना में ये लॉन्च हो जाएगी। सो भाई 9 सितंबर, और ऐसा सुनने में आ रहा है कि बहुत ज्यादा तगड़ा कैमरा सेटअप होने वाला है इसके अंदर। बाकी लॉन्चेस में S21 FE जो है ये भी कुछ टाइम में लॉन्च होने वाला है, 8 सितंबर को शायद से लॉन्च हो जाए, बट लेट्स सी गाइस क्या होता है। बाकी रियलमी की बहुत सारी चीजें आने वाली है। रियलमी नोट सीरीज लॉन्च करने वाला है, I mean Realme Note 9 phone आने वाला है। अब क्यों आने वाला है ये पता नहीं भाई, बट लेट्स सी क्या होता है। बाकी Realme GT Neo 2 ये फोन कुछ टाइम में लॉन्च होने वाला है। 6.55 इंच की इसके अंदर डिस्प्ले देखने को मिलेगी हमको एंड 870 का प्रोसेसर देखने को मिल सकता है। बट उससे ज्यादा इंटरेस्टिंग चीज तो Realme GT Gaming की है भाई। अब ये जो Realme GT Neo Gaming phone होने वाला है भाई, इसके अंदर हमको 870 तो देखने को ही मिलेगा। तो भाई एक काइंड ऑफ मजेदार होने वाला है, शायद से ट्रिगर्स वगैरह भी हुए। सो देखते हैं भाई, थोड़ा सा वेट करो, शायद से कुछ दमदार रियलमी शायद निकाले यहाँ पर। बाकी ये थी मेन मेन स्मार्टफोन की न्यूज। अभी हम लोग Gadgets की तरफ बढ़े तो भाई ज्यादा न्यूज तो नहीं है, लेकिन कुछ टाइम में डीजो जो रियलमी का सब ब्रांड है वो कुछ वॉचेज इंडिया में रिलीज करने वाला। अब ये जो रियलमी की वॉच है ये रियलमी वॉच 2 है बाय द वे, तो मेरे ख्याल से इसी का एक छोटा सा चीप वर्जन हम लोग निकाल देंगे भाई। ऐसे तो हो रहा है ना, लाइक जो Realme Buds Q2 Neo वगैरह था वो dizo बड्स बन के रिलीज हुआ, पता नहीं मतलब क्या कर रहे हैं लोग। और उसके बाद अगर बात करूँ तो रियलमी का जो पैड है उसके अंदर ये कंफर्मेशन होते आ रहा है कि उसके अंदर हमको Helio G80 प्रोसेसर देखने को मिलेगा एंड एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा। एमोलेड डिस्प्ले बहुत मजेदार, लेकिन G80 क्यों? या तो फिर लोग 15 से बीस हजार की रेंज को टारगेट कर रहे हैं। अगर 15,000 या 16,000 या 20,000 के आसपास भी आता है तो मजा आएगा भाई। अगर फुल एचडी डिस्प्ले हुई तो, तो मालूम पड़ा 720 पे डिस्प्ले एमोलेड ही चिपका दिया तो भी मजा नहीं आएगा। बट लेट्स सी गाइस, जब आता है तब हम देखेंगे। बाकी ये थी मेन मेन Gadgets की न्यूज़। अपन पीसी वर्ल्ड में बढ़े भाई, ज्यादा न्यूज़ तो है नहीं, मतलब ऐसा सुनने में आ रहा है कुछ जो पीसीज है लैपटॉप्स है उनके अंदर विंडोज 11 का सपोर्ट नहीं होगा, लेकिन अनऑफिशियली आप डाल सकते हो। और अगर आप अनऑफिशियली डालोगे, अनऑफिशियली मतलब डायरेक्ट कुछ उसका हैक अराउंड है वैसा करके आप डाल सकते हो। फिर अगर ऐसा आप डालोगे तो उसके अंदर अपडेट्स वगैरह का बहुत ज्यादा इशू होने वाला है। देखते हैं जब ऑफिशियली विंडोज 11 बाहर आता है ना उसके बाद हम सारी चीजें देखेंगे। बाकी ये थी मेन मेन आज की खबरें। आई होप आपको पसंद आएगी भाई। पसंद आई है तो भाई like and share and channel को सब्सक्राइब कर दो भाई। ये चैनल अभी बहुत कम सब्सक्राइबर्स पे है, तो फटाफट सब्सक्राइब करके फटाफट घंटे के आइकन को दबा दो ताकि आपको इसी तरह की मजेदार मजेदार वीडियोस मिलते रहे। तो यार thank you so much for watching this video guys, bye.